नमस्कार बित्रो आज हम लोग देखेंगे sexual reproduction of flowering plants के कुछ कुछन कुछन स्टार्ट हुआ है बैली से और कुल पचास है मतलब total large question की जो strength है हमारे पास excuse me total हमारे पास जो strength है question की वह है कुल 8 question तो आज बहुत कम ही समय लगेगा जो strength है वह total कितने question है 8 है तो 8 मतलब hardly 5-7 minutes लगे ठीक है और हम लोग BPSC TRE3 के question solve कर रहे हैं आपने बता था अब उनका pattern जो NCRT के आसपास ही रहता है तो इसलिए आप इस पर focus करेंगे ठीक है चलिए pollen tube usually enters the embryos egg through तो अभी एक मतलब कैसे इंट्री करता है तो आपको पता ही होगा यह इसकी इंट्री कैसे होती है तो वन आप दे synergies तो यह तो सही है मतलब वन आप देसे डायलेक्री पेनेट्रेट्रेट्स तो एक नहीं भाई between one of the synergies and central cell नहीं by knocking of antipodal cells नो तो आपका जो करेक्ट टैंसर वाना जाएगा one of the synergies मतलब आपने देखा होगा अगर structure embrace आएक का तो यहाँ पर एक बीच में excel होता है दो synergies होता है तो इसी दोनों में से one of the synergies में से किसी में से इंट्री करता है ठीक है चलिए कुश्य नमबर 43 देखिए हमने बता था आज टोटल 8 कुश्यन है तो बहुत जल्दी ही समागत होंगे चलिए कुश्य नमबर 43 देखिए डबल फर्टिलाज़ाशन इंबोल्स फटिलाज़ाशन ऑफ एग भाई अट्वल गांच स्था नहीं भाई फटिलाज़ाशन ऑफ टू एक्स इन्थे सेम इंबरियो सैक dal स्था ठॉल्ट बॉ। बॉट्च जियक यह काईर कर कहा है फटिलाशन ऑफ टो एक्स नहीं छouldth लाइसन ओफ दे एग एंड दे सेंट्रल सेल्स बाइद टुव स्पर्म ब्राट बाइद सेम पॉलेंट्यू तो थर्ड इस तर्ड करेक्ट एंसर चलिए 43-44 देखिए 44 को तो इजी है आप मैच करा सकते हैं आप देखिए ओवियूल को तो सीट से मिला दीजी फीनिकल्स को आप न्यू सिल्स को पेरिस पशा मिला दीजी पॉलर न्यू कल्यüs ऑलाता है इंडर्स पशाधा है और फीनिकल्स ऐ यह तो इस थरह आपका जो नुशिलेस, नुशिलेस 4, तो सी का 4 में सबका 1st is the right answer, कौन सा right answer होगा, 1st ठीक है, तो 1st is the right answer, चली, आगे देखी, यह होगा 44, 44 के बाद 45 देखते हैं, 45 में क्या करता है, the plant part which consists of two generation and one within the other is, ठीक है, तो यह का रहा है कि two generation होता है और one within the other is, तो इंब्रियो तो होगा नहीं, germinated pollen grain होगा नहीं, unfertilized oval होगा नहीं, तो seed में ही होता है, ठीक है, तो मतलब आपका जो plant part होता है, उसमें दो generation होती है, one within the other, मतलब seed में ही यह generation पाई जाती है, ठीक है, तो 45 का D is the right answer, मतलब 14 correct है, 45 के बाद आई है, 46 देखिए, diagram based है, तो आप पहले diagram को read करिए, which one of the following, pairs of plant structures has haploid number of chromosomes, मतलब कि इसके पास, excuse me, थोड़ा सा visibility कम है, हाँ, नहीं सही है, question, तो हम लोगोंने सही पढ़ा था, तो newcellus and the antipodal cells, अचा यह पूच रहा है, नहीं, यह तो अलग, जो diagram है, और इसका question अलग है, तो which one of the following pairs of the plant structures has haploid number of the chromosome, तो newcellus diploid होगा नहीं, megaspore mother cells and antipodal cells, तो यह भी कम ही चांस है, egg nucleus and secondary nucleus, secondary nucleus misdiploid ही भी नहीं है, egg cell and antipodal cells, तो fourth आपका right answer होगा, ठीक है, तो 46 में मतलब, एग haploid होगा है, यह भी N होगा है, यह भी N होगा है, यह भी N होगा है, ठीक है, तो fourth is the correct answer, तो 46 का four is the right answer, चलिए, diagram based aglacution है, इसमें देखिए क्या करता है, यह diagram दिया है, A है, B है, और यह diagram C है, और यह diagram C है, ठीक है, तो अब इस diagram पे आप match करा सकते हैं, ठीक है, तो अब आप देखिए, इसमें क्या है, पहला है, A is the endospom, B is scutalum, नहीं भाई, A is the scutalum, B is pericarp, and C radical, D is cellurizer, तो यह कुछ सही दिख रहा है, ठीक है, अगर आप देखेंगे, तो इसमें कौन सा सही है, तो सही है, आपको B is the right answer, कौन सा right answer है, B, ठीक है, मतलब A क्या है, आपका, is scutalum है, ठीक है, मतलब C is a cotyledon, और B is pericarp है, और C आपका radical है, D is cellurizer, ठीक है, चली, embryo sac is, तो embryo sac क्या होता भई, अब आप embryo sac देखिए, तो mega sport तो होगा नहीं, micro gamitophyte होगा नहीं, micro मतलब male female gamitophyte, तो female gamitophyte को हम embryo sac बोलते हैं, तो third is the correct answer, ठीक है, चली, 49 देखिए, 49 में का करता है, फेदरी stigma belongs to, तो यह wheat में पा जाता है, पी में नहीं है, दतूरम नहीं है, सिजल पी नहीं है, तो आपका correct answer वालने लेगा, wheat में फेदरीश्टिक हो, क्योंकि एनिमोफिलस, एनिमोफिलस ही, पॉलिनिसर होता है, लास्ट क्यूशन देखिए, 50 का, चैस्मोगयमी refers to the condition where, तो मतलब हमेशा यह flour ओपर होते हैं, तो चैस्मोगयमी means third is the correct answer, तो इस तरह हम लोगों ने आज बहुत कम ही क्यूशन रखे था, टोटल एट क्यूशन रखा था, और यह बहुत ही short video कह सकते हैं आप और यह आने वाले exam में help करेगा, ठीक है, तो चलिए फिर कल हम लोग मिलते हैं, और ठोड़े से ज्यादा video रखेंगे, मतलब क्यूशन को रें ठीक है, ठीक है, थांक यू